Hi friends, welcome to my channel FunwithCooking. आज मैं अजवाइन या carom seed का makhwas बनाती हूँ। ये हाजमा के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत इजी है बनाना। चलिए शुरू करते हैं। एक कंटेनर में थोड़ा सा पानी डालती हूँ और यहाँ 50 ग्राम के आसपास अजवाइन है, इसको डाल देती हूँ पानी में और 10-15 मिनट के लिए इसे पानी में भिगो के रखती हूँ। इससे जो मिट्टी विट्टी है वो नीचे जम जाएगा और उसके बाद मैं स्ट्रेनर से इसे छान लूँगी। अजवाइन को मैं अच्छी तरह से धो के छन्नी के अंदर छान लिया। इसका पानी ड्रेन आउट हो जाएगा कम्प्लीटली। उसके बाद एक प्लेट में रख के उसे पंखे के नीचे कुछ देर के लिए सुखाना होगा। तो 2-3 घंटा टाइम इसके लिए लगेगा, इसलिए मैंने पहले से एक बैच रेडी करके रखी हूँ। इसको भी मैं धो के साफ किया था और फैन के नीचे इसे ड्राई कर लिया। पूरा ड्राई ये नहीं है। अब इसके अंदर नींबू का रस निचोड़ के डालती हूँ। जितना खट्टा सबको पसंद है उस हिसाब से आपने 2-3 नींबू डाल सकते हो। 2-4 बीज गिर गया है, उसको हटा देती हूँ। अब इसमें स्वाद अनुसार रॉक सॉल्ट डालती हूँ और अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। नींबू का रस है तो अच्छी तरह से अजवाइन के साथ ये मिक्स हो जाएगा। आप चाहो तो इसे धूप में भी सुखा सकते हो, 1-2 दिन टाइम लगेगा, पर मैं इसे अभी माइक्रोवेव कर लेती हूँ, जल्दी हो जाएगा। 100% माइक्रोवेव में मुझे ये 4 मिनट टाइम लगा। एक बार में मैं नहीं दिया था, एक मिनट एक मिनट करके टोटल 4 मिनट मैंने इसको दिया और टोटली ड्राई हो गया। अब इसको एयरटाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए, काफ़ी दिन चल जाएगा। ये ऐसे ही खाने में अच्छा लगता है और एसिडिटी में काफ़ी काम आता है। सिंपल होममेड अजवाइन का makhwas बन के तैयार है। एक बार बनाओ तो काफ़ी दिन चल जाता है। मेरे रेसिपी अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। अपना ओपिनियन भी मेरे साथ शेयर जरूर करना। Thanks friend मेरे वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं कोई और एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, have a good day.